Hello friends, welcome to my channel trade with pride. आज हम लोग देखेंगे next week nifty bank nifty में क्या हो सकता है और फिर मतलब नेक्स्ट वीक थोड़ा सा ट्रिकी होने वाला है, तो नेक्स्ट वीक थोड़ा सा आप लोग संभल के ट्रेड करना, ठीक है। देखो अभी एक अच्छा खासा जो वीकली टाइम फ्रेम में मैं निफ्टी का लगा के रखा हूँ, देखो नेक्स्ट वीक ना आप लोग ये भावना में बह मत जाना। अच्छा खासा फॉल हुआ है, कंटिन्यूसली फॉल हुआ है, ठीक है। जस्ट मतलब एक एक आ, जैसे कि यहाँ पर एक बार फॉल हुआ, एक कैंडल बनाया, then like दो दिन दो वीकली कैंडल डोजी टाइप का बनाया, देन और एक फॉल हुआ, ये मतलब ये साइडवेज था, फिर और एक फॉल हुआ, फिर यहाँ पर दो वीक फिर साइडवेज, फिर और एक फॉल हुआ, ठीक है। तो एक पैटर्न टाइप का बन रहा है, ठीक है। दो वीक साइडवेज आता है, फिर और एक फॉल आता है। जो नेक्स्ट वीक है, नेक्स्ट वीक में देखो एकदम सिंपल है, मैं आपको मतलब कुछ ऐसे like out of the box कुछ चीज़ें बता रहा हूँ जो आप लोग ध्यान में रखना। नेक्स्ट वीक क्या होगा, नेक्स्ट वीक साइडवेज ही हो सकता है। मैं ये वाला पैटर्न देख के नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन नेक्स्ट वीक साइडवेज या फिर क्या हो सकता है, एक लाइक आपका हैमर टाइप का कैंडल बना सकता है, जैसे इस तरह इस तरह का कैंडल बन सकता है। कलर शायद रेड हो जाए, I don't know, but इस तरह का कुछ नीचे से कुछ बाइंग आ सकता है। तो ये इस तरह का कैंडल बन सकता है या फिर साइडवेज कैंडल बन सकता है, थोड़ा सा वॉलेटाइल साइडवेज इस तरह का कैंडल बन सकता है, ठीक है। और ये क्यों होता है जेन्युइनली थर्ड वीक पे, मंथली का थर्ड वीक पे नॉर्मली अगर ट्रेंडिंग हो जाता है, ये तीन वीक ट्रेंडिंग हो गया, मतलब एक्चुअली दो वीक, तो ये दो वीक ऑलमोस्ट ट्रेंडिंग हो गया ना, तो अभी एक थोड़ा साइडवेज का हो सकता है। क्यों बोलो, जो ऑप्शन सेलर्स होते हैं वो हम लोग की तरह नहीं होते, जो लोग मतलब बड़े बड़े से ऑप्शन सेलर्स, तो वो लोग क्या करते हैं, मान लो एक, एक ऑप्शन को सौ रुपये में सेल किया, तो वो लोग ट्वेंटी में इसको निकाल लेते हैं, ठीक है, ट्वेंटी में निकाल लेते हैं। तो अभी क्या करेंगे वो लोग, इस ट्वेंटी के इंतज़ार करेंगे। तो मार्केट ना, एक मैं आपको मिथ भी दूर करूँगा, मार्केट थर्ड वीक के टाइम में जो अभी जो अभी आज सोलह तारीख है, तो अठारह तारीख को मार्केट खुलेगा, तो तब तक वो थर्ड वीक जब शुरू होगा ना, तो इसमें बहुत ज़्यादा डीके होता है, बहुत ज़्यादा डीके होता है। और मार्केट अगर साइडवेज रह गया, ठीक है, या फिर थोड़ा सा वॉलेटाइल रह गया, स्पाइक्स मार रहे खाली, बहुत ज़्यादा वो डीके होता है। ये बात याद रखना कि विक्स डाउन होने से ही खाली मार्केट में ऑप्शन मेल्ट नहीं होते, प्रीमियम्स मेल्ट नहीं होते, या तो एकदम साइडवेज में मेल्ट होता है, या फिर आपका जो वॉलेटाइल मार्केट होता है, जिगजैग मार्केट होता है, इसमें मेल्ट होता है। मार्केट मेल्ट कब होता है, ट्रेंडिंग में। मान लो कोई आपने call option call call option अगर मतलब भागना है तो उसको धीरे धीरे अप ट्रेंड में रहना पड़ेगा, तब देखना, मान लो एक कॉल ऑप्शन है, आप भाग रहा है, ठीक है, तो देखना आप क्या होगा, वो जो पाँच मिनट में एक साइडवेज बनाएगा ना, उसमें ज़्यादा प्रीमियम गलेंगे नहीं, या पंद्रह मिनट आधा घंटा में वो गलेंगे नहीं, क्योंकि वो मार्केट ट्रेंडिंग में है। जब मार्केट ट्रेंडिंग में रहता है वो प्रीमियम कम गलते, ठीक है। सेम चीज़ अगर सेम ऑप्शन ही आपको वहाँ पर अगर ट्रेंडिंग नहीं होगी, ऐसा जिगजैग मोमेंट करके रहेगा, सेम टाइम में वो प्रीमियम ज़्यादा गल जाएंगे। आप कभी नोटिस करना, तब आपको पता चलेगा।
तो इसलिए मार्केट में नेक्स्ट वीक ऑप्शन सेलर्स होने वाला है। तो इसलिए मैंने थंबनेल में दिया है कि लॉस होने वाला है सबको नेक्स्ट वीक में, क्योंकि सबको एक प्रिपरेशन है कि हाँ गिर रहा है और गिरेगा और गिरेगा, बाईस हज़ार आ जाएगा, इक्कीस हज़ार आ जाएगा। देखो आने का कुछ भी आ सकता है, आने को कुछ भी आ सकता है, लेकिन इस तरह से नहीं आता है मार्केट कि हाँ एक बार में आ रहा है, एक बार में जाएगा चला जाएगा, इस तरह से नहीं होता। यहाँ पर कुछ आपका भी हॉल्ट बनाएगा कैंडल, या फिर एक इस तरह का जैसे बोला इस तरह का कैंडल बनेगा, ठीक है। ये हो गया वीकली में हम लोग को देख के लग रहा है, ठीक है। इसको मैं अभी थोड़ा सा ना आपको मैं कुछ अभी पॉइंट्स बताता हूँ, मतलब इसको याद रखना। Fifty like sorry twenty three thousand twenty three thousand के आसपास खुदा ना खास्ता जो मैं बोल रहा हूँ इस तरह का कैंडल बनेगा बोल के, इस तरह का कैंडल बनेगा बोल के जो बोल रहा हूँ, तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास अगर आ गया नेक्स्ट वीक, अब वहाँ पर ना बाइंग के लिए देखना, एक शॉर्ट कवरिंग मूव के लिए देखना आप, वो स्पीड होगा मूव बहुत, आपका प्रीमियम मतलब बहुत तेज़ी से भागेगा। तो अगर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास आता है निफ्टी तो आपको तब देखना है बाइंग के लिए, एक बार देखना अगर आ जाता है इनकेस, ठीक है, तब आपको बाइंग के लिए देखना है, नहीं तो और कुछ नहीं। नेक्स्ट वीक क्या ट्रेड हो सकता है पता है? नेक्स्ट वीक एक स्ट्रैंगल हो सकता है, या फिर बाइंग हो सकता है, या स्ट्रैंगल हो सकता है, बाइंग नीचे से हो सकता है, या फिर स्ट्रैंगल हो सकता है। और अगर आप मान लो आपको बाई करना, डेली में देख लेते, डेली में कुछ खास नहीं है, वही बेरिश दिख रहा है, दो दिन गिर के साइडवेज हो गया, बहुत लोग सोच रहा होगा इसके नीचे भी सेल करना, हाँ कर सकते हो, तो मैं वही ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक आ सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन twenty three thousand sharp buying आएगा। अगर आपको सेलिंग करना है तो आपका स्टॉप लॉसेस बहुत स्ट्रिक्टली होना चाहिए, क्योंकि दो दिन करने के बाद एक दिन हॉल्ट क्या हो सकता है, Monday ऑनवर्ड्स एक सेलिंग है हो सकता है। तो अभी देखो इंटरडे विंटरडे मतलब थोड़ा सा अभी मतलब इस नेक्स्ट वीक में थोड़ा सा इंटरेस्टेड कम हो, फिर भी मैं बताऊंगा। इसके इसके जो ये वाला जोन है ना, जहाँ से ब्रेकडाउन हुआ था, इसको फिर से जो ब्रेकडाउन किया था इससे, तो इसके ऊपर तो एक, एक मतलब थोड़ा सा और ऊपर पढ़ो, twenty three thousand nine hundred के ऊपर ही आपको बुलिश होना है, इसके ऊपर आपको बुलिश होना है, और आपको बुलिश के लिए देखना ही नहीं है, या साइडवेज के लिए प्ले करो, या फिर हो सके अगर यहाँ पर गया फिर आप थोड़ा सा रिवर्सल के लिए प्ले कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीक ऐसे होने वाला है। और अगर आपको सेलिंग करना भी है, अगर करना भी तो इसके नीचे सेलिंग कर सकते हो, क्योंकि ये होल्ड बनाए तो इसके नीचे सेलिंग कर सकते हो। और आप ना थोड़ा सा स्टॉप लॉस टाइटली ट्रेल करना, और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास का आपका टारगेट हो जाना चाहिए, वन हंड्रेड इस टाइप का आपका टारगेट हो जाना चाहिए, और टाइटली ट्रेल करना, ठीक है। इंट्राडे में भी आपको मैं सेम सलाह दूंगा, इंट्राडे में तो अपसाइड के लिए आप देखना भी मत, अपसाइड इन द सेंस कि लाइक ज़्यादा अपसाइड के लिए, हाँ थोड़ा बहुत मान लो कि अगर देखो ये बहुत टाइट एक रेंज बना है, बहुत टाइट रेंज बना है, इस रेंज को मार्क कर लो, अगर गैप डाउन होके इसको इसको ब्रेक करता है, गैप डाउन होके मान लो यहाँ पर एक बार ब्रेक करके फिर देखिए फिर ब्रेक कर रहा है, देन आप उसको ट्रेड कर सकते हो। फ्लैट ओपन होके अगर इसको फिर से ब्रेक करके जा रहा है तो आप उस थोड़ा पॉइंट के लिए ट्रेड कर सकते हो, सौ डेढ़ सौ पॉइंट अप साइड में तो सौ पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट मैक्सिमम, और डाउन साइड में भी आपको सौ डेढ़ सौ पॉइंट ही रखना, क्योंकि अभी देखो मूव इतना नहीं होगा, हो सकता है स्पाइक्स में आपको प्रॉफिट हो जाए, लेकिन आप उस मूव के चक्कर में रहोगे ना कि जो आपको दिखाया, मतलब कुछ दिन में जो दिखेगा आपको ये वाला मूव, आप तो आपका आदत हो गया ना ये वाला मूव, ये वाला मूव नहीं होने वाला, या फिर ये, ये इस तरह का मूव होगा, थोड़ा स्पाइक लगेंगे, ऐसा हो सकता है, वही होने वाला है जो मुझे लग रहा है कि ऐसा होगा बोल के, ऐसा हो सकता है। तो चांसेस है। देखो मैं, मैं क्या करता हूँ, मैं ट्रेंडिंग के लिए प्लान करता हूँ, और मेरा अगर लास्ट वीक का आपने वीडियो नहीं देखा तब तो आपका हो गया ख़त्म, क्योंकि लास्ट वीक मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था ना मैं तो बुलिश नहीं हूँ, मैं यहाँ से लाइक कहाँ से मैं बोला था twenty three thousand four hundred और twenty four thousand four hundred के आसपास से मैं सेलिंग देखूँगा। कहाँ से सेलिंग आया, थ्री फिफ्टी के आसपास से सेलिंग आया कि नहीं आया? अगर मैं बोला वहाँ उसको ऊपर क्रॉस नहीं करता, मैं सेलिंग के लिए ही देखूँगा। हुआ, मैंने कहा था bank Nifty forty nine thousand seven hundred के आसपास आएगा, नेक्स्ट वीक ही बोला था, मतलब इस लास्ट वीक ही बोला था कि इतना तक आएगा। कहाँ तक आया, forty nine thousand nine hundred तक आया। तो इसको आपको समझना पड़ेगा ना, लाइक क्या कहाँ से आपको लो देखो कहाँ तक मारा मैंने। हाँ मैंने मैं, मैं सच में बताऊँ, मैं यहीं पर बुक किया, मैं एकदम ऑनेस्टली बता रहा हूँ आपको, मैं ऑलमोस्ट क्लोजिंग पे ही बुक किया मैं, क्योंकि मैं, मैं उस दिन भी सोचा था फ्राइडे के दिन आएगा शायद सेवन हंड्रेड तक, लेकिन नहीं आया, मैं इसलिए मैं उसी दिन बुक किया, ठीक है। ये मेरा पहले का वो है, इसको आप ज़्यादा वो मत करो, ठीक है। तो अभी क्या है, इसको देखो, लाइक जो अभी वीकली में एक बार देख लेते हैं, इसको थोड़ा सा आप अवॉइड करो, ठीक है। ये थोड़ा सा वीकली में एक मतलब एक चैनल में अंदर है, बहुत लॉन्ग टर्म चैनल के अंदर है, तो इसको हम लोग देखेंगे, अगर ब्रेक करता है इनकेस तो बहुत तगड़ा मूव आ सकता है, लेकिन इसमें भी बहुत सारा कैच है वो बाद में देखना। आप वीकली में जो लग रहा है देखो, बैंक निफ्टी उतना बेरिश नहीं जितना निफ्टी है, बैंक निफ्टी ज़्यादा नहीं गिरा, बस इसके लेवल क्या होता है, लेकिन निफ्टी बहुत ज़्यादा गिर गया, ठीक है। अगर आप कंपेयर करोगे निफ्टी बहुत ज़्यादा गिर गया, तो बैंक निफ्टी अभी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा हो सकता है और थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहे। तो बैंक निफ्टी का जो लेवल है ना, बैंक निफ्टी का जो लेवल मैं आपको दे रहा हूँ वो लेवल आप ध्यान में रखना। तो डेली टाइम फ्रेम में से मैं हॉल टाइप का कैंडल बनाया, हो सकता है नेक्स्ट डे मतलब मंडे को सेलिंग आए, लेकिन बैंक निफ्टी में अगर सेलिंग आया, मैं थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम में आपको दिखा रहा हूँ, अगर सेलिंग आया तो फोर्टी नाइन थाउजेंड जो है ना, फोर्टी नाइन थाउजेंड यहाँ से आपको देखना, जो निफ्टी में जो लेवल था ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, बैंक निफ्टी में वो लेवल है फोर्टी नाइन थाउजेंड। अगर फोर्टी नाइन थाउजेंड आया तो एक आपका वो वैसा वाला हैमर टाइप का कैंडल बन सकता है, चांसेस बहुत ज़्यादा है। और कहाँ बाय करना है, अगर मान लो इनकेस बुलिश हो गया तो इसके ऊपर एट हंड्रेड है, नाइन हंड्रेड या फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर, राउंड फिगर में फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर ही हम लोग को बाइंग के लिए देखना है। और इंट्राडे में सिंपल रखो देखो, और इसके नीचे सेल कर सकते हो आप, लेकिन फोर्टी नाइन थाउजेंड तक का टारगेट रहेगा आपको, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि नेक्स्ट वीक वैसा मैं मूव नहीं देख रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं वैसा मूव नहीं देख रहा हूँ नेक्स्ट वीक। हो सकता है बहुत लोग अब लाइक बोलेगा कि फ्राइडे के दिन हॉल्ट कर गया तो Monday Monday के दिन सेलिंग आ सकता आ सकता है Monday के दिन सेलिंग, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि उतना लंबा जो सेलिंग है ना वो अभी नेक्स्ट वीक मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है। इसके नेक्स्ट वीक हो सकता है आए, अगर यहाँ पर हॉल्ट कर गया नेक्स्ट वीक तो उसके नेक्स्ट वीक अगर यहाँ पर इस इस वीक पूरा यहाँ पर होल्ड कर गया, थोड़ा यहाँ पर होल्ड कर गया ना, इसके बाद जो नेक्स्ट वीक अगर सेलिंग आया तब वो वाला सेलिंग तगड़ा आएगा, मैं इसलिए बोल रहा हूँ। तो बैंक निफ्टी में अभी क्या हो रहा है, अगर आपको सेलिंग करना है इसके नीचे करना है और बाइंग करना है तो लाइक उसके ऊपर ही करना है, या फिर बाइंग फोर्टी नाइन थाउजेंड में करना है, फोर्टी नाइन थाउजेंड में बाइंग करना है, बाय the dip वाला सिचुएशन फोर्टी नाइन थाउजेंड में होगा, या फिर आपको फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर ही आपको बाइंग के लिए देखना है। और अगर आप साइडवेज के लिए प्लान कर सकते हो करना है तो, या फिर इंटरडे में आप थोड़ा सा कर सकते हो। इंटरडे में जैसे कि ये वाला रेंज है, ये वाला रेंज आप पकड़ लो, एकदम मोटा सा एक रेंज है फिफ्टी थाउजेंड से लेके आपका फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड या फिर फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड और fifty thousand, fifty thousand four hundred का एक रेंज है। इसके ऊपर इस यहाँ तक का टारगेट हो जाएगा, सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड तक का टारगेट हो जाएगा, और नीचे आपका दो ढाई सौ पॉइंट तीन सौ पॉइंट टारगेट हो जाएगा। क्योंकि मैं Monday के दिन इंटरडे में सेलिंग के लिए भी उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है कि लंबा ट्रेंड मिलेगा बोल के, हो सकता है ट्रेंड हो जाए। मैं देखो मैं क्या प्लान करता हूँ, मैं आपको अगर ऑनेस्टली बोलूँ, मैं ये सेलिंग जो ये वाला सेलिंग आया था ना, ये वाला सेलिंग तो आया था जो पहले दिन, ठीक है, इसके बाद ये, ये वाला सेलिंग मैं सच में मिस कर गया, इंट्राडे में बोल रहा हूँ मैं, इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, मेरा पोजीशनल तो था लेकिन मैं ये वाला सेलिंग में इंट्राडे में भी पकड़ा था और पोजीशनल में था तो था, वो तो इंट्राडे में भी पकड़ा, लेकिन ये वाला सेलिंग मैंने सच में मैं मिस किया। अब बोलो क्यों, क्योंकि मैं इस दिन के प्रिपेयर था नहीं तो मिस हुआ, मिस हुआ। अभी देखो मैं जिस दिन प्रिपेयर रहूँगा, इस दिन प्रिपेयर था, इस दिन अच्छा ट्रेंड मिला, अभी दो दिन में से मुझे एक दिन मिल गया, और मैं जैसे कि पोजिशनल में तो पूरा मिला मुझे, तो आपको वो मेंटेलिटी रखना पड़ेगा। अगर आप सोचोगे ना मैं आज भी कमाऊंगा, आज भी ट्रेंडिंग होगा, आज भी कमाऊंगा, इस दिन ट्रेंड मेरा हाथ से मिस हुआ, it's okay, मुझे कोई दिक्कत नहीं, सौ का ऑप्शन हज़ार गया, मुझे दिक्कत नहीं है। क्यों दिक्कत नहीं? क्योंकि मैं प्लान करके गया हूँ ना, मेरा प्लान के हिसाब से मैं जाऊँगा और हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। तो मेरा प्लान यही है, Monday के दिन मैं ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हूँ, बुलिश या बेरिश के लिए दो ढाई सौ पॉइंट के लिए हूँ, और मैं नेक्स्ट वीक साइडवेज के लिए ही देखूंगा। अगर मुझे साइडवेज के लिए मिलेगा मैं प्लान करूँगा, या फिर मैं एकदम डिप आया सडनली, मतलब बहुत ज़्यादा गिर गया, फोर्टी नाइन थाउजेंड आ गया या फिर लाइक ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आ गया निफ्टी, देन मैं वहाँ पर बाइंग के लिए ही देखूँगा नेक्स्ट वीक के लिए सिर्फ है, मैं बायर नहीं हुआ अभी तक, लेकिन नेक्स्ट वीक के लिए आपको थोड़ा सोचना पड़े, समझना पड़ेगा कहाँ क्या करना है। तो मैं उस टाइम पे मैं तभी मैं बाइंग के लिए देखूँगा। और मैंने ना लाइक कल एक वीडियो छोड़ा है, आप लोग देख लेना, वो इन्वेस्टिंग के ऊपर है, जाके देख लो, आपका दिमाग खुल जाएगा। तो वो वीडियो देखना, मैं लास्ट में उसको एंड स्क्रीन में डाल दूंगा, वो वीडियो जाके देखना, मतलब अभी आपको शायद एंड स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा, तो जाके इस वीडियो को एक बार देख लो, आराम से जाके चेकआउट कर लो वीडियो को। और ठीक है, और लास्ट वीक का वीडियो भी देख लेना, मैं वो भी डाल दूंगा एंड स्क्रीन में, तो दोनों को ही देख लेना एक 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 करके। तो आई आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।